अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं और आपकी programming की लर्निंग और प्रैक्टिस कैसी जा रही है? तो एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। इसमें हमने nested loops को पढ़ना है। तो nested loops का मतलब ये है कि एक कोई लूप है और उसके अंदर एक और लूप। तो इसमें क्योंकि ये बाकायदा कोई लैंग्वेज के कोई एलिमेंट नहीं है जिसका हम सिंटैक्स देखें और उसकी तफसील पढ़ें, जैसे कि इफ़ है या सिंपल लूप्स हैं, फॉर लूप है, वाइल लूप है, do while loop है, कोई इस तरह की चीज़ नहीं है कि उसका हमें सिंटैक्स पढ़ना है और फिर उसकी हम एग्जांपल करेंगे। तो इसमें हम डायरेक्ट एक एग्जांपल के साथ काम शुरू करेंगे, क्योंकि बेसिकली ये लूप ही है, तो लूप के अंदर लूप्स हो सकते हैं, ये कोई ऐसी अनहोनी बात नहीं है। तो इसमें हम एग्जांपल एक ख़ुद से बनाते हैं, प्रॉब्लम स्टेटमेंट बनाते हैं और फिर उसको हम हल करने की कोशिश करते हैं। तो हम जो प्रॉब्लम बना रहे हैं उसकी आप देखें कि ये स्टेटमेंट है कि हमारे पास एक ऐसा टास्क आया है कि टेबल्स, आपको उर्दू में हम पहाड़े बचपन में सीखते रहे हैं, तो इंग्लिश में टेबल्स होते हैं। तो टेबल्स जो हम सीखते हैं या याद करते हैं वो दस तक हम किसी भी नंबर का हम टेबल याद करते हैं। पहले एक से ज़रब दी, दो से, तीन से और दस तक। तो अगर एक हमारे पास रिक्वायरमेंट आती है कि पचास तक के टेबल लिख के दें या सौ तक के टेबल लिख के दें या कोई भी एन नंबर एक यूज़र से लें और आपका सॉफ्टवेयर उतने का टेबल्स बना दे, या फिर ये चीज़ भी हम डायनामिक इसमें कर सकते हैं। ये तो एक चीज़ है कि कितने नंबर्स का एक से लेके या दो से लेके कितने नंबर्स तक का टेबल बनाए, ये एक चीज़ है, इसको हम डायनामिक कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि नॉर्मली हम जो टेबल हम बनाते हैं वो एक से दस तक उसको ज़रब देते हैं, तो इसको भी हम फ्लेक्सिबल कर सकते हैं। बाज़ जगह पे मैंने बीस तक के भी देखे हैं टेबल, एक ही नंबर है उसको एक से लेके फिर बीस तक ज़रब देते हैं और जो भी जवाब होता है वो इक्वल के साथ आगे लिखते रहते हैं। तो क्योंकि ये अभी सुनने में मुश्किल लग रहा है एकदम, आपको मुमकिन है कि इस तरह सोच के मुश्किल लगे कि ये कैसे हम इसको करेंगे, तो इसको हम यह कि दो दर्जों में कर लेते हैं, क्योंकि इसमें काम फिर थोड़ा सा आसान हो जाता है। एक इसमें हम दर्जा ये कर लेते हैं कि पहले सिर्फ कोई भी नंबर हो उसका हम टेबल बनाते हैं, जैसे दो का है, चार का है, और इसको भी हम दस तक ही बनाते हैं। तो शुरू करते हैं।
प्रोग्राम ए कोड को ऐप को ओपन करते हैं। अगर आपने ये ऐप इंस्टॉल नहीं की हुई तो अभी आप पहले वीडियो को पॉज करके फ़ौरन इस ऐप को इंस्टॉल करें ताकि आप फिर हमारे साथ साथ चीज़ें प्रैक्टिस कर सकें। क्योंकि अगर आप ये प्रैक्टिस नहीं करेंगे, टाइप करके इसको एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, उसके अंदर कोड के अंदर तब्दीलियाँ कर कर के नहीं चलाएंगे तो आप नहीं सीख सकेंगे। ये मैं आपको बार बार कहता हूँ और आप इसको दिल में बिठा लें। अगर आप programming सीखना चाहते हैं तो आपको बार बार लिख के और प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके और उसकी मुख्तलिफ़ फिर तब्दीलियाँ करके प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप programming नहीं सीख सकेंगे। तो programming आपको एक दफ़ा अच्छी तरह आ जाए तो फिर आप किसी भी लैंग्वेज को, programming language को आसानी के साथ सीख सकेंगे, क्योंकि programming करने वाला काम कॉमन है सब चीज़ों, सब लैंग्वेजेस में। तो ये एक दफ़ा आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। तो ये हमारा पिछली दफ़ा वाला प्रोग्राम है। तो इस दफ़ा ये है कि एक हमने क्योंकि असाइनमेंट प्रॉपर बनाई है तो इसको हम एक अलग फ़ाइल में कोड हम फ्रॉम स्क्रैच लिखेंगे। तो इसमें आपके लिए भी एक ये सीखने का मौका आपको मिल जाएगा कि नए सिरे से अगर एक फ़ाइल आप बिल्कुल शुरू से बनाते हैं तो उसमें कैसे काम हो सकता है। तो पहले तो देखें कि इसका ए ए कोड ऐप में बाय डिफ़ॉल्ट इसका नाम ये untitled dot T X T आ रहा है। तो जबकि हमने अगर शुरू के लेक्चर से ही अगर आपको याद हों तो हम पहला काम ये करते हैं कि फ़ाइल को सेव करते हैं। तो जो भी लोकेशन आपकी है वहाँ पे इसको हम सेव करते हैं और ये अभी इसी नाम से सेव हो गई है जो कि गलत हुआ है। तो इसको मैं सेव एज़ करता हूँ और फ़ाइल का नाम जो है ना अपनी मर्ज़ी का देता हूँ। अब इसको मैं नाम जो देता हूँ उसको मैं नाम रखता हूँ, क्योंकि ये टेबल्स हम बना रहे हैं और प्रोग्राम को हमने दो हिस्सों में ख़ुद ही तकसीम किया है। तो एक टेबल वन के नाम से एक प्रोग्राम बनाएंगे हम और एक टेबल टू के नाम से। और एक्सटेंशन हम क्योंकि हमारा जो JavaScript है वो एग्जीक्यूट हम एच टी एम एल के अंदर करते हैं, तो इसलिए हमें इसकी एक्सटेंशन डॉट एच टी एम रखनी पड़ेगी। तो इसका नाम मैं table one dot full stop यानी कि, और ये स्पेस ऑटोमेटिकली डाल देता है तो स्पेस ख़त्म करनी चाहिए क्योंकि इसके बाद डॉट के बाद दाएं और बाएं स्पेस नहीं होनी चाहिए। Table one dot H T M या फिर एच टी एम एल भी लिख सकते हैं। तो इसमें अब पहला काम हमने क्या करना होता है कि स्क्रिप्ट का टैग लिखना होता है। ये हम पहले लिखेंगे और इसका बल्कि स्ट्रक्चर बना के एक दफ़ा इसको टेस्ट करना ज़रूरी है। देखिए क्लोजिंग टैग उसने खुद ही डाल दिया है, मेहरबानी उसकी। तो टेस्टिंग के लिए क्या मैं करता होता हूँ, एक दफ़ा जैसे मैंने बताया कि आप नया प्रोग्राम बनाएं तो पहले एक हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम बना के उसको रन करें ताकि आपको पता लग जाए कि जो आप चीज़ चला रहे हैं वो उसकी बुनियादी बेसिक स्ट्रक्चर तो ठीक चल रहा है। कभी कभी आप वही बात है कि एक्सटेंशन उसकी गलत दे दें या फिर ये स्क्रिप्ट के टैग में कोई गलती कर दें तो तब भी वो नहीं चलेगा। तो बेहतर यह है पहले आप अपना जो बेसिक सेटअप है उसको आप कर लें। तो अलर्ट मैं एक करवा के देखता हूँ जिसमें मुझे कंफर्म हो जाए कि ये सही चल रहा है। और इसको मैं क्लोज़ भी कर दिया है। एक दफ़ा फिर इसको रन करने से पहले सेव किया, प्ले के बटन पे क्लिक किया और ये ओके लिखा हुआ आ गया। तो इसका मतलब ये है कि हमारे प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन ठीक हुई है। अच्छा जी, अब हम इस लाइन को ख़त्म कर देते हैं क्योंकि हमने लिखनी नहीं थी, हमारा मकसद नहीं था। तो हम डायरेक्ट लूप जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आप देखें क्योंकि अभी हमने जो उसका सब पार्ट बनाया है वो ये है कि किसी भी एक नंबर का हमने टेबल शो करना है। बिलफर्ज दो का हम कर ले लेते हैं, दो का टेबल हम डिस्प्ले कराएंगे और उसको दस तक मल्टीप्लाई करेंगे। तो इसमें क्योंकि एक सीक्वेंस है कि दो को हमने पहले एक से ज़रब देनी है, पहले मतलब इसको बेशक पेपर के ऊपर आप लिख लें, तो पेपर लिखेंगे तो आपको एक पैटर्न नज़र आएगा, पैटर्न नज़र आएगा तो उसको आप समझ के फॉलो करके उसके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें लूप लगेगा। जैसे कि दो को एक से ज़रब दी, दो को दो से, दो को तीन से, एक तो हमारे पास फिक्स चीज़ आ गई है दो, तो ये एक किसी वेरिएबल में स्टोर हम कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ हमें एक नज़र आ रहा है सीक्वेंस के पहले वन से ज़रब देनी है, फिर दो से, तीन से, टू से, और ये एक सीक्वेंस है। तो इसको हम आसानी से इसको लूप के साथ कर सकते हैं। एक तो ये कि सबसे आसान हल तो ये है कि आप दस दफ़ा ये आउटपुट वाली स्टेटमेंट लिखें और दस दफ़ा इसको लिख दें। एक ये भी हल है, लेकिन ये एक फ़िक्स हल है, ये डायनेमिक हल नहीं है। आपको फिर छोटी सी कोई चेंज करनी है कि आपको अगर जिस तरह मैंने बताया है कि अगर अभी तो दस तक हम ज़रब दे रहे हैं नंबर जो भी है उसको, लेकिन रिक्वायरमेंट आ जाती है बीस से बीस तक ज़रब दें या और ज़्यादा रिक्वायरमेंट कर देते हैं तो फिर आप फंस जाते हैं। तो प्रोग्राम जितना डायनेमिक हो सकता है उतना करें तो अच्छा है।
तो इसको भी हम डायनामिक ही बनाएंगे और हम पहले लूप जो है फॉर लूप स्टार्ट करते हैं। और स्ट्रक्चर आपको ज़हन में होना चाहिए। इसमें तीन पार्ट होते हैं। पहले पार्ट में वेरिएबल की इनिशियलाइजेशन होती है और मैं अक्सर जो लूप के लिए वेरिएबल इस्तेमाल करता हूँ उसका नाम मैं एल वी रखता हूँ, यानी कि लूपिंग वेरिएबल ये है। और इसको हम इनिशियलाइज़ करते हैं वन के साथ और इससे ऊपर हम एक वेरिएबल बनाते हैं कि ये हम टेबल किस नंबर का बना रहे हैं, ठीक है। तो एक वेरिएबल हमने बनाते हैं V A R N U M, num के नाम से एक वेरिएबल हम बनाते हैं और इसको इनिशियलाइज़ कर देते हैं टू के साथ, जैसे कि हमने यही कहा ना, टू का टेबल हम बनाएंगे। और यहाँ पे हम सेमी कॉलन और फिर यहाँ पे कंडीशन आ जाएगी हमारी कि looping variable is less than eleven कर देता हूँ, यानी दस तक ये चलेगा। फिर सेमी कॉलन और ये इसके दरमियान वाला पार्ट हो गया, जिस तरह के हमें याद है कि लूप फॉर लूप के ये तीन पार्ट्स होते हैं और तीसरे पार्ट में इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट होता है। एल वी और इसको हम प्लस प्लस करते हैं। तो अभी हम बॉडी बनाते हैं लूप की। इफ़ के साथ बॉडी बनती है और लूप्स के साथ बॉडी बनती है। तो ये हम इसकी बॉडी का स्ट्रक्चर पहले ही बना देते हैं ताकि गलती हमसे ना हो, रह ना जाए। तो अभी हम सिर्फ एक काम करते हैं कि जो हमारा लूपिंग वेरिएबल है उसको हम डिस्प्ले कराते हैं ताकि हमें अंदाज़ा हो कि लूप सही चल रहा है। तो इसमें हम स्टेटमेंट पूरी लिखते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ये हमारा एक फंक्शन है जो कि स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करने के लिए इस्तेमाल होता है। अच्छा, और इसमें देखें कि ये हमारे क्लोजिंग ब्रैकेट्स डबल हुई हैं, किस वक्त हुई हैं मुझे नहीं पता, लेकिन ये गलत है, तो एक आनी चाहिए थी। तो इसको हम सेव रन, तो हमने ये देखा कि एक से लेके दस तक प्रिंट हो गया है और ग्यारहवीं दफ़ा जब आइट्रेशन जब प्लस प्लस हुई है तो वो कंडीशन फॉल्स हुई है और ये बाहर आ गया। और अगर हम यहाँ पे आके प्रिंट अगर वैसे ही अगर अपनी टेस्टिंग के लिए करवाएं तो ये एलवी के अंदर 11 होना चाहिए, कंफर्म करने के लिए कि वाकई वो उस पर फॉल्स हुआ है जब। तो ये इस चीज़ को मैं आपको तसल्ली के लिए, ये चीज़ मैं आपकी तसल्ली के लिए कर रहा हूँ। एक दफ़ा फिर रन किया हमने और 11 भी देखें आ गया है। तो अभी मैं ये वाली आखिरी लाइन ख़त्म कर देता हूँ क्योंकि ये वैसे ही टेस्टिंग के लिए मैंने की थी। इसको सेव करता हूँ। तो देखें अब हम टेबल का जो स्ट्रक्चर है वो बनाते हैं, क्योंकि अभी तो सिर्फ वन टू थ्री वो लिखा हुआ आ रहा है। और पहली बात यह है कि ये स्टेप बाय स्टेप करते हैं। अभी तो वन टू थ्री जो जो यानी मल्टीप्लाई जिसके साथ करना है वो वाले नंबर्स एक ही रो में सब लिखे हुए आ गए हैं। यानी कि इसको अलग-अलग रोज़ में पहले लाने के लिए हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए, हमें यहाँ पे आ, इसके साथ कंकेटिनेशन करनी चाहिए कि एक आपको याद होगा कि नई लाइन लाइन के लिए बी आर का हमने टैग पढ़ा था, ब्रेक यानी लाइन ब्रेक। तो उसको हम टैग यूज़ करते हैं और इसको हम कोटेशन के अंदर लिखेंगे। सिंगल कोट डबल कोट दोनों इस्तेमाल हो सकती हैं। मेरा ख्याल है सिंगल कोट से ही मैं काम चला लेता हूँ। और यहाँ पे क्योंकि ये एक पूरा टैग है, इसको टैग लिखेंगे और यहाँ पे बी आर लिख देंगे ब्रेक। तो अब चूँकि बाएं तरफ एक वेरिएबल है, ठीक है, और दाएं तरफ जो है एक स्ट्रिंग है, तो इनको हमने इकट्ठा डिस्प्ले कराना है। तो उसके लिए हम क्या करते थे, कंकेटिनेशन करते थे। तो ये हमने अभी कंकेटिनेशन कर दिया है और इसको नंबर को वो फिर डिस्प्ले करा देगा। और साथ में स्ट्रिंग क्योंकि बी आ रहा है तो ये जो अभी वन टू थ्री दस तक एक लाइन में आया था, ये इसी तरह दस लाइनों में आ जाएगा। इसको सेव करते हैं, रन करते हैं। तो जैसे कि हमने छोटी सी एक तब्दीली की है तो उसमें एक स्टेप हमारा हो गया। तो अब हमने करना क्या है कि इसकी बाईं तरफ हमने मल्टीप्लिकेशन का साइन डालना है और फिर उसके बाएं पे टू लिखना है, यानी जिस नंबर का टेबल हम बना रहे हैं। और फिर यहाँ पे इसके राइट साइड पे इक्वल लिख के जो भी उसकी रिज़ल्ट बनता है वो हमने लिखना है। तो अभी हम अगला स्टेप करते हैं।
और इसकी अब देखें, क्योंकि हमें लोकेशन पता है कि ये जो नंबर है हमारे डिस्प्ले हो रहे हैं लूपिंग वेरिएबल वन टू थ्री फोर इसके बाएं तरफ, तो यहाँ पे हम यहाँ पे अब हम लिखते हैं एन यू एम और फिर कोटेशन के अंदर हम लिखते हैं, तो इसमें हम मल्टीप्लिकेशन के लिए स्टेरिक अमूमन इस्तेमाल होता है, एक्चुअल जो ऑपरेटर है, लेकिन डिस्प्ले के लिए हम एक्स जो है साइन है इसको इस्तेमाल कर लेते हैं। आ, इसमें कोई एक बीच में देखिए स्ट्रिंग की गड़बड़ हुई है, मैंने उसको अभी फिक्स कर दिया क्योंकि ये फिर हमें तंग करेगा। तो अब देखें एक ये नंबर हमने डिस्प्ले कराना है, फिर स्ट्रिंग है, फिर नंबर है। तो अब ये जो तीनों चीज़ें हैं इन इनके दरमियान दो जगह पे एक ये एक्स जो हमने लिखा है उसके और नम के दरमियान, और एक ये एक्स लिखा है और इसकी दाएं तरफ लूपिंग वेरिएबल के दरमियान कंकेटिनेशन करनी है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, प्लस साइन और इधर भी प्लस साइन, और स्पेसेस मैं ख़ुद इसके दाएं बाएं दे रहा हूँ ताकि कोड देखने में आसान लगे, समझ आए। तो एक स्टेप हमने और कर लिया है, सेव किया, इसको रन किया ताकि हमारा स्टेप बाय स्टेप हमें चीज़ें हों। अच्छा अब देखें ये तो ठीक है, टू वन ज़ार इधर टू आना चाहिए। अच्छा एक और बात ये कि इक्वल साइन इधर नहीं आया, और दूसरा ये कि जो मल्टीप्लिकेशन है इसके दाएं बाएं स्पेस होनी चाहिए ताकि वो डिस्प्ले ज़्यादा अच्छा लगे। तो ये बड़ा आसान काम है, यहीं पे स्पेस, एक स्पेस तो आराम से आ जाती है। आपको पता है एच टी एम एल में एक स्पेस बग़ैर किसी तरद्दुद के आ जाती है। दूसरी ज़्यादा स्पेसेस के लिए फिर हमें वो एक कोड हमने पढ़ा था N B S P, end sign N B S P, और फिर आखिर में सेमी कॉलन। तो खैर अभी उसकी ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे आप देखें कि इक्वल साइन डालना है, और इक्वल साइन जो ये एल वी लिखा हुआ आ रहा है, अब ये स्पेस आ गई है, जैसे ये अब एल वी है वन, उसमें पहले वैल्यू थी टू थी, तो इसकी दाएं तरफ इक्वल साइन डालना है, तो वो फिर जगह ये वाली बनती है, ये वाली। तो यहाँ पे क्योंकि पहले स्ट्रिंग है तो अभी हम इक्वल तो डाल देते हैं इसके अंदर ही, लेकिन हमें फिर इसको मज़ीद फिक्स करना पड़ेगा क्योंकि फिर एक्चुअल जो रिज़ल्ट है, एक लाइन का जो रिज़ल्ट बनता है वो भी हमने डिस्प्ले कराना है। तो मेरे ख्याल है वो ज़्यादा बेहतर है कि हम एक ही दफ़ा सही तरह करें। तो मैं एक और स्ट्रिंग डालता हूँ और एक डम्मी रिज़ल्ट मैं उसमें शुरू में ही लिख देता हूँ। तो ये एक और मैंने स्ट्रिंग डाल दी और इसमें ख़ुद ही स्पेस पहले डाल दी इस, क्योंकि इक्वल के दाएं बाएं स्पेस मैं देना चाह रहा हूँ, ठीक है। और अब ये दूसरा स्ट्रिंग है इसके साथ, और यहाँ पे फिर प्लस साइन डलेगा। और एक और चीज़ मैं कह रहा था कि यहाँ पे हमने उसका इक्वल की राइट साइड पे रिज़ल्ट भी डिस्प्ले कराना है, लेकिन अभी चलें इस दर्जे तक हम ये करते हैं तो यहाँ तक ये ठीक आ रहा है रिज़ल्ट, ठीक है, इक्वल साइन भी आ गया है। अलबत्ता यहाँ पे थोड़ा सा हमारी इक्वेशन थोड़ी सी टेढ़ी हो रही है, वो उस वजह से कि यहाँ पे जब ये पहुँचता है तो इसके साथ क्योंकि ज़ीरो है तो एक करेक्टर का डिफरेंस आ जाता है, लेकिन अभी हम इसको ऐसे ही चलने देते हैं वरना हमारा प्रोग्राम मज़ीद मुश्किल हो जाएगा। तो अभी क्योंकि इसकी फॉर्मेटिंग हमारी इतनी ज़्यादा फोकस नहीं है, मेन अभी फोकस हमारा programming करना है और इसके डिस्प्ले कराना है रिज़ल्ट। तो इसको अभी हम क्लोज़ करते हैं और अब हम यहाँ पे रिज़ल्ट डालते हैं। तो उसके लिए हम एक काम पहले से करते हैं कि रिज़ल्ट का वेरिएबल एक ऊपर बना लेते हैं कि जो लाइन रिज़ल्ट बन रहा है, ताकि हमारी ये नीचे वाली जो इक्वेशन है ये छोटी हो जाएगी। तो उसमें एक हम ऊपर एक वेरिएबल हम बना लेते हैं रिज़ल्ट के नाम से, यानी ये बेसिकली लाइन रिज़ल्ट है, तो इसको बल्कि हम सिर्फ रिज़ल्ट ही लिख देते हैं, रिज़ल्ट, और इसको इनिशियलाइज ज़ीरो से करा देते हैं। ज़रूरी मेरे ख्याल में नहीं है, लेकिन तो अब यहाँ पे क्योंकि इसमें स्टार्ट ही हम इससे करें कि इसमें वैल्यू असाइन होगी, तो उसको इनिशियलाइजेशन हम छोड़ भी सकते थे। तो रिज़ल्ट क्योंकि वेरिएबल को वैल्यू असाइन करनी है तो वेरिएबल का नाम लिख के इक्वल साइन लिखें और इक्वल के दाईं तरफ जो भी वैल्यू असाइन करनी है, तो वैल्यू हमने क्या असाइन करनी है, जो एक्चुअल कैलकुलेशन है, यानी कि जो नम हमारे पास वेरिएबल है नम, अब ये ऑपरेटर हमने मल्टीप्लाई के लिए स्टैरिक होता है तो वो लिखा है, और यहाँ पे जो अभी वेरिएबल चल रहा है लूपिंग वेरिएबल वो लिख दिया है। तो ये करंट लाइन का रिज़ल्ट इसमें आ जाएगा, पहली दफ़ा टू एंड वन मल्टीप्लाई होके टू ही इधर आएगा पहली दफ़ा लूप की आइट्रेशन में। तो उसको अब हमने डिस्प्ले भी कराना है यहाँ पे, तो हमें फिर एक और इधर वेरिएबल का नाम लिखेंगे और चूँकि ये वेरिएबल है और दाएं तरफ स्ट्रिंग है तो फिर हमें प्लस का साइन कंकेटिनेशन के लिए डालना होगा। तो इसको हम सेव करते हैं और फिर इस प्रोग्राम के जो कोड है ये इंशाअल्लाह ताला मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी कॉपी कर दूंगा। और इसको, इसके अलावा हम आगे भी जो इस तरह के एग्जाम्पल प्रोग्राम जितने करेंगे इंशाअल्लाह ताला उनके कोड साथ साथ मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इसको अब हम एग्जीक्यूट करते हैं। तो हमारा टेबल वाला जो पहला टेबल वाला काम है वो हमारा ठीक हो गया है। Two ones are two, two twos are four and so on. तो अब इसमें देखें, अब आ, हमारा प्रोग्राम तो ये उसका एक पार्ट जो हमने सोचा था वो बन गया है। इसमें अब nested लूप का इस्तेमाल नहीं हुआ है, वो आगे उसमें होगा। तो इसमें थोड़ी सी हम देखें वेरिएशंस कर सकते हैं। जैसे अभी कोई हमें कहे कि इसी प्रोग्राम को 10 के बजाय ये 20 तक का टेबल ये 2 का बता दे, तो हमने क्या करना होगा, सिंपली यहाँ पे 11 की जगह अगर हम 21 लिख देंगे तो ये 20 तक के कैलकुलेशन कर देगा। ठीक हो गया। और इसी तरह इसको मैं वापस इसको 10 का ही रहने देता हूँ। और आपको 2 की बजाय 20 का किसी को टेबल चाहिए तो यहाँ पे उसका नंबर वो नम जो है वो चेंज कर दें। देखिए इसको 20 कर दिया है और ये 20 का टेबल सामने आ गया है। तो इस तरह हम ये आसानी से कर सकते हैं। और इसमें हम इसको डायनामिक ऐसे भी कर सकते हैं कि अभी हमने इसमें हार्ड कोड वैल्यू की हुई थी, की हुई है 2। ये हम ऐसे भी कर सकते हैं कि यूज़र से हम वैल्यू ले लें, जैसे कि हमने एक प्रॉम्प्ट के नाम से एक फंक्शन पढ़ा था तो वो यही करता था, यूज़र से इनपुट लेके प्रोसेस कर देता था। तो अभी हम आते हैं nested लूप की तरफ। वीडियो ये शायद थोड़ी लंबी हो जाए, लेकिन आ, मेरा ख्याल है कि मैं इसको पूरा ही करना चाहता हूँ। तो इसमें इसमें अब देखें कि दूसरा जो पार्ट हम करना चाह रहे हैं कि हम एक के टेबल से लेके 20 तक के जो नंबर हैं इसका हम टेबल जनरेट करना चाहते हैं। तो इसमें देखें जो एक इसमें अब डिवाइड हम किस तरह करते हैं कि हमें समझ आती है कि एक लूप क्या करेगा और दूसरा लूप क्या करेगा। अगर हम देखें यहाँ पे अभी जो हमने टेस्टिंग की है कि जैसे नम की वैल्यू चेंज की है, इसको अभी हम मसलन वन करते हैं। अब देखें ये मैं आपको थोड़ा सा समझाने के लिए कर रहा हूँ कि ये हमारा एक सीक्वेंस देखें हमने निकाला था जिसके लिए हमने ये लूपिंग वेरिएबल का हमने देखा था, तो इसकी वजह से हमने लूप का हमें अंदाज़ा हुआ था कि हम यहाँ पे इसकी जगह लूप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब एक सीक्वेंस आप और देखें कि पहले मैंने वन वहाँ पे लिखा, टू लिखा, टू तक का हो गया, और इसी तरह थ्री मैं करूँगा, ये थ्री का टेबल दिखा देगा, फोर करूँगा, फोर का फाइव, सिक्स एंड सो ऑन। तो एक सीक्वेंस देखें, यहाँ तक हमारा कोड बिल्कुल ये ठीक चल रहा है, कोई भी ऊपर से नम में वैल्यू आए तो ये उसका टेबल दिखा देता है। तो अब ऊपर जो एक सीक्वेंस देखें बन रहा है, हमें चाहिए एक sequence one two three four five and so on twenty तक एक सीक्वेंस चाहिए। तो ये हमें इस चीज़ का बता रहा है कि यहाँ पे एक ऊपर अगर हम इसके ऊपर एक अगर हम लूप लगा दें, इस फॉर के ऊपर एक लूप लगा दें जो पहली दफ़ा वन हो, दूसरी दफ़ा टू हो, यानी बजाय इसके कि ये यहाँ पे वैल्यूज़ फिक्स अभी हम दे रहे हैं ये डायनामिक हो जाएं, तो ये ऑटोमेटिकली आपके टेबल्स उसी तरह बनने शुरू हो जाएंगे। पहली दफ़ा वन का टेबल बनेगा, दूसरी दफ़ा टू का, थ्री का एंड ट्वेंटी तक। तो इसको देखें फिर हम आ, करते हैं और यहाँ पे इस लाइन को हम कमेंट कर देते हैं, क्योंकि ये हमारे बेसिकली यहाँ पे हमने इसी को तो डायनेमिक करना है, और वो डायनेमिक कैसे होगा, जो आउटर लूप होगा वही वेरिएबल बेसिकली नम होगा। मतलब आपको वैसे समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जैसे हमने सीक्वेंस ये समझा है, ये सीक्वेंस एक है, तो ऐसे हम अब यहाँ पे लूप एक करेंगे, बनाएंगे, और और ये भी क्योंकि एक से बीस तक चलना है, हमें फ़िक्स वैल्यू पता है, तो इसका मतलब ये है कि ये फॉर लूप ही लगेगा। तो हम लिखते हैं फॉर और इसकी फॉर की पेरेंथेसिस और इनिशियलाइजेशन पार्ट और इसमें वेरिएबल, और ये भी लूपिंग वेरिएबल ही है, आ, लेकिन क्योंकि एल वी का वेरिएबल हम पहले ही इस्तेमाल कर चुके हैं तो इसको अब हम नाम अलग देंगे। तो इसको मैं क्या कर देता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ नाम इसका तब्दील करके ओ एल वी, यानी ये आउटर लूप है ना, ओ एल वी, ठीक है, इसका नाम मैंने ख़ुद तब्दील कर दिया, is equal to initialize one से होगा, सेमी कॉलन, और सेकंड पार्ट इसका हमने जिस तरह सोचा हुआ है बीस तक चलना है, तो O L V less than 21 कर देंगे तो वो ऑटोमेटिकली 20 तक ही जाएगा। और आखिरी पार्ट इसकी इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट, और इस, इस केस में इंक्रीमेंट ही होगा, तो O L V plus plus. तो अब देखें आप सिंटैक्स जो हमने पहले पढ़े हैं उनको भूलना नहीं होता। अब सिंटैक्स का यहाँ पे काम है कि इस लूप की बॉडी स्टार्ट हो गई, तो बॉडी हमने स्टार्ट की और ये बाकी सारा का सारा कोड इस आउटर लूप के अंदर आएगा। तो ये यहाँ पे प्रोग्राम हमारा क्लोज हो रहा है, ये हमने उसकी बॉडी क्लोज कर दी। और यहाँ पे मैं, क्योंकि अब ये दो ब्रैकेट्स आ गए हैं, कंफ्यूजिंग है, तो मैं इसकी यहाँ पे साथ में ओ एल वी भी लिख देता हूँ, वैसे कमेंट में ये मैंने लिखा है ताकि ये पता लग जाए कि आउटर वाले के ये क्लोजिंग हो रही है। और इसके भी मैं कमेंट में लिख देता हूँ एल वी, यानी जो इंटरनल लूपिंग वेरिएबल है ये इनर जो लूप है उसका वेरिएबल है। तो थोड़ी सी इस तरह समझने में आसानी हो जाती है। और फिर जो मैंने आपको बात बताई थी कि कोडिंग के हिसाब से बहुत अहम है और ज़रूरी है, आ, मतलब एग्जीक्यूशन के हिसाब से नहीं, समझने के हिसाब से। तो अभी देखिए ये कोड, क्योंकि ये वाला बाकी कोड इस आउटर लूप के अंदर आ रहा है, तो इस सब को एक एक चंद करेक्टर टैब करके हमको इंडेंट करना चाहिए। तो बाज़ जगह पे दो करेक्टर की इंडेंटेशन होती है, बाज़ जगह पे चार की होती है। तो यहाँ पे देखिए मैं, मेरे पास एक ये टैब के यहाँ पे ऊपर मुझे नज़र आ रहा है बटन, एक टैब का बना हुआ है, तो मैं इसको टैब करता जा रहा हूँ। अच्छा, अब इसमें देखिए एक अब इशू और आ रहा है कि अब जो रिज़ल्ट का वेरिएबल है ये बिल्कुल इसके लेवल पे आ रहा है इस फॉर लूप के, तो इसको भी एक स्टेप आगे होना चाहिए, क्योंकि ये इस वेरी इस वाले लूप का कोड है, इसकी बॉडी है। तो अब देखिए हमारा ये कोड उस हिसाब से ठीक हो गया है। तो अगर हम इसको अभी एग्जीक्यूट कर देंगे तो ये सही नहीं चलेगा। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हमने ये नम बीच में से हटा दी है और यहाँ पे ये नम के साथ मल्टीप्लिकेशन हो रही है। तो यहाँ पे मैंने आपको जो ये कमेंट कराया था, अब ये देखें कि हम क्या करते हैं कि इस V A R num is equal to वो वाला हम वेरिएबल कर देते हैं जिसके लिए सारी कहानी हमने बांधी है, यानी कि जिसको हमने डायनेमिक किया है। और वो कौन सा वेरिएबल है, वो यही नया लूपिंग वेरिएबल है ओ एल वी। तो इसकी वैल्यू हम असाइन कर देंगे नम के अंदर, तो ऑटोमेटिकली पहली दफ़ा नम वन होगा, लूप की नेक्स्ट आइट्रेशन में नम टू होगा। तो नीचे वाले लूप जो है ये तो वैसे ही चलेगा जैसे कि ये पहले चल रहा था। तो ये हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। इसको सेव करते हैं हम, इसको हम रन करते हैं तो हम देख सकते हैं कि ये पहली दफ़ा वन का टेबल, दूसरी दफ़ा टू का table, three and so on twenty तक ये टेबल्स बन गए हैं। लेकिन लेकिन काम हमारा ज़्यादा हो गया। लेकिन एक चीज़ अब देखें हमारे हमारे बीच में ए, हमने नहीं की कि हर टेबल के शुरू में उसका लिखना चाहिए था हमें कोई wording, table of one, table of two, इस तरह हमें करना चाहिए था। तो अब हम अपनी यहाँ पे स्किल्स का थोड़ा सा और इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे जो नीचे वाला लूप है उससे पहले पहले हम एक ये डॉक्यूमेंट डॉट राइट वाली स्टेटमेंट हम लिखेंगे और उसमें हम जो अभी मैंने वर्डिंग की है वही हम लिखेंगे, डॉक्यूमेंट डॉट राइट। और और क्योंकि ये थोड़ा से हमें बड़ी चाहिए तो इसको हम क्या करेंगे कि एच टी एम एल का इस्तेमाल करते हुए टैग का एक एच टी एम एल का टैग है एच वन के नाम से, यानी सबसे बड़ी जो हेडिंग का लेवल है, हेडिंग ये इसमें one, H one, H two, H three, six तक ये लेवल्स हैं बाय डिफ़ॉल्ट। तो इसके अलावा आप खुद से भी बहुत सारे बना सकते हैं और इस तरह क्लासेस वगैरह। तो अभी हम चलें इसकी जो बिल्ड इन है उसी को इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पे हम लिखते हैं टेबल ऑफ और यहाँ पे आगे नंबर आना चाहिए। तो इसको अभी मैं चले एक्स लिख देता हूँ और बल्कि मैं पूरा कंप्लीट ही करता हूँ ताकि, और नंबर वो कौन सा है, वो नम भी है क्योंकि शुरू में वो उसमें वन होगा फिर टू होगा। तो कन यहाँ पे फिर उसका हमने लिख दिया नम और यहाँ पे हमने क्योंकि ये स्ट्रिंग है लेफ़्ट साइड पे, राइट साइड पे नंबर है, इसको कंकेटिनेट करना है और उसके लिए हमें पता है प्लस साइन इस्तेमाल होता है। तो अब हमें एक कंकेटिनेशन और करने की ज़रूरत है कि ये जो हमने एच वन लिखा है, अगर इस टैग को हम क्लोज़ नहीं करेंगे तो फिर ये पूरा सही तरह नज़र नहीं आएगा। तो इसका मतलब यह यहाँ पे इसको क्लोज़ करने के लिए एक स्ट्रिंग हमें और लिखनी पड़ेगी और इस टैग को हम क्लोज़ कर देते हैं।
और ये हम इसको, और हमें पता है कि क्लोज़ करने के लिए बाकी नाम तो ऑलमोस्ट टैग का वैसे ही होता है, तो सिर्फ एक चीज़ का डिफरेंस होता है कि इसके ब्रैकेट जो टैग की है उसके स्टार्ट में स्लैश आ जाता है। ठीक है, टेबल ऑफ नम, नम के अंदर शुरू में वन होगा, फिर टू होगा, सो ऑन। इसको हम सेव करते हैं और इसको प्ले करते हैं। तो इस चीज़ का मतलब ये है कि हमने कोई गलती की है, इसी वजह से रिज़ल्ट नहीं आया है। इसको बंद करते हैं और गलती नोट करते हैं और इसको हम बोलते हैं डिबगिंग करना, यानी अपने कोड में गलती निकालना। और हमें पता है कि हमारा ये कोड थोड़ी देर पहले तक सही चल रहा था और हमने नई लाइन यही लिखी है। स्टेप बाय स्टेप करने से ये फ़ायदा होता है, आपको पता होता है कि गलती इधर ही है। तो हमें पता है ये स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग को हम नंबर के साथ कंकेटिनेट कर रहे हैं, बीच में प्लस आना चाहिए था। अच्छा, आगे फिर स्ट्रिंग है, इधर नंबर है और हमने एक चीज़ मिस कर दी है यहाँ पे कंकेटिनेशन के लिए प्लस का ऑपरेटर। तो आपने गलती नहीं करनी, क्योंकि ये जो प्रोसेस जब ये करते हैं तो ये आपका लिहाज नहीं करते कि आप पहली दफ़ा सीख रहे हैं तो आपका वो लिहाज करके रिज़ल्ट दिखा दे, या बुज़ुर्ग हैं तो तब कर दे, लिहाज कर दे, या आपकी उम्र छोटी है, आप बचपन में ही सीखने शुरू कर रहे हैं programming. नहीं, ऐसे नहीं होगा। ये गलती करेंगे तो आपका पूरा भरपूर साथ देगा, <laughs> गलती ही करेगा। तो इसको हम रन करते हैं फिर से। तो अब देखें, सिर्फ वो जो हमने स्ट्रिंग लिखी है एच वन और टैग उसका हमने यूज़ किया, उसकी वजह से हमारी प्रेजेंटेशन में कितना फ़र्क आ गया है। और अभी आप देखें कि ये हमने सिर्फ टैग हमने यूज़ किया है, वरना इसमें एक और चीज़ होती है एच टी एम एल के साथ साथ सी एस एस उसको बोलते हैं। तो सी एस एस आप इस्तेमाल करें तो इसको बहुत और ज़्यादा खूबसूरत रंग बिरंगा, और इसकी जो लेआउट का ये एक छोटा सा हमारा इसमें आप कह लें बग है, तो उसको भी आराम से फिर फिक्स किया जा सकता है। लेकिन वहाँ तक जाना हमारे इस कोर्स का स्कोप नहीं है, तो इस वजह से हम यहीं पे क्लोज़ करेंगे। और ये हमारी वीडियो भी ख़िलाफ़ मामूल ज़्यादा बन गई है। वैसे हमारी पंद्रह से बीस मिनट तक की बनती है वीडियो, आ, लेकिन ये टॉपिक भी देखिए मुश्किल है। तो टॉपिक जैसे जैसे मुश्किल होंगे तो आपको फिर मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ेगी।
तो आगे फिर हम एक ही हम देखें nested लूप एक हमारा हो गया है। तो आगे इंशाअल्लाह ताला फिर हम मज़ीद nested लूप की ही एग्जांपल्स करेंगे और मेरे ख़्याल है चार पाँच शायद एग्जांपल्स हमें करनी पड़ेंगी, चंद घंटे और लगाने पड़ेंगे। यही आप ज़हन में समझ लेंगे कि आपके तकरीबन इतने घंटे और लगेंगे सीखने में। तो फिर अगर आप सारी वीडियो सही इसी तरह फॉलो करते हुए आ रहे हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपकी programming स्किल को एक बूस्ट मिलेगा। और आप टाइम नहीं दें इसको और एक्सरसाइज प्रैक्टिस ये वाली चीज़ें नहीं करें बार बार ख़ुद, तो उम्मीद भी आप बिल्कुल ना रखें कि खाली वीडियोस देख देख के मोटिवेट हो कि ये काम नहीं होगा। ये काम करने से आएगा। बाई एग्जाम्पल, ख़ुद एग्जाम्पल्स एक आप करेंगे, प्रोसेस करेंगे, छोटे छोटे प्रोग्राम बनाएंगे तब होगा। तो यहाँ पे आके मोटिवेशनल स्पीकर्स जो हैं वो रह जाते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ मोटिवेशन काम नहीं आएगी, मोटिवेशन और साथ प्रैक्टिस। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और अगर कोई भी बात समझ नहीं आई है इसमें तो इसी वीडियो के कमेंट में हाँ आप उसमें मेंशन करें और साथ में हमारा व्हाट्सएप नंबर भी इसमें दिया जाता है, आप उस पर भी रब्ता करके हमसे चीज़ें सीख सकते हैं। और बाकी हमारा मेन कोर्स तो इसी तरह वीडियोस के अंदर ही है। तो इंशाल्लाह ये कोर्स हमारा ख़त्म होगा तो फिर हम इंशाल्लाह और जो programming लैंग्वेजेस हैं उसके कोर्सेज़ हम शुरू कर देंगे। तो फिर हम यह है कि ये डिटेल में चीज़ें इस तरह एक्सप्लेन नहीं करेंगे कि ये हमने लूप कैसे लिखा है, क्यों लिखा है, nested लूप है तो किस तरह हमने अभी जिस तरह एक्सप्लेन कर रहे हैं साथ कि ये ये स्टेप्स हैं, ये सोच के हम इसमें सीक्वेंस फाइंड आउट किया है, तो उस वक़्त फिर वो चीज़ें हम नहीं करेंगे। उसमें सिर्फ ये डिमॉन्स्ट्रेशन ही होगी कि हम किस तरह मोबाइल को इस्तेमाल करते हुए सी लैंग्वेज मसलन सीख सकते हैं, सी प्लस प्लस सीख सकते हैं, जावा लैंग्वेज मसलन सीख सकते हैं, पाइथन लैंग्वेज मसलन सीख सकते हैं, एक डार्ट के नाम से लैंग्वेज है मसलन वो सीख सकते हैं। तो इसके अलावा और भी मुमकिन है कुछ लैंग्वेजेस हों, तो वो हमारे बहुत ब्रीफ से कोर्सेज़ होंगे। ये थोड़ा डिटेल्ड कोर्सेज़ है, कोर्स है programming के क्योंकि हवाले से है। तो हमें दुआ में याद रखें। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।